आने वाले iPhone 14 सीरीज के साथ एप्पल वो चीज करने जा रहा है जो उसने पहले कभी नहीं किया। अपने आईफोन्स के Non Pro और प्रो मॉडल्स के अंदर एप्पल हमेशा से सेम चिपसेट देता है जैसे iPhone 11 सीरीज के अंदर। सेम चीज iPhone 12 के भी Non Pro और प्रो मॉडल के अंदर हमको देखने मिली थी। और इतना ही नहीं, 13 के भी Non Pro और प्रो मॉडल में आपको यही देखने मिलता है। इससे होता यह है कि कम पैसे देने के बावजूद आपको Non Pro का परफॉर्मेंस प्रो मॉडल के बहुत ही करीब देखने मिलता है। लेकिन iPhone 14 सीरीज के साथ मामला कुछ अलग होने वाला है। अगर आप सोच रहे हो कि iPhone 14 का Non Pro लेके आप पैसे बचाएंगे और सेम परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगा जो 14 के प्रो सीरीज में आपको मिलेगा, तो वैसा नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे iPhone 14 के अंदर पिछले साल का यानी कि इस साल का iPhone 13 सीरीज का A15 chipset देखने मिलेगा और iPhone 14 के प्रो मॉडल के अंदर ही A16 bionic chipset आपको देखने मिलेगा। इससे ना सिर्फ दोनों के बीच का परफॉर्मेंस डिफरेंस बढ़ जाएगा बल्कि फीचर्स में भी बहुत ज्यादा डिफरेंस होगा, क्योंकि लेटेस्ट चिपसेट के साथ ही लेटेस्ट फीचर्स आपको देखने मिलेंगे। आपके क्या थॉट्स है इसके बारे में मुझे कमेंट करके जरूर बताएं।